हेलो प्यारे बच्चों, मैं हूँ आपकी होस्ट रूपा। मैं लेके आई हूँ आपके लिए कुछ टॉयज़। आज हम करेंगे इनको अनबॉक्स, देखेंगे कि हम इनके साथ कितनी देर तक खेल सकते हैं। इन सब खिलौनों को बाहर निकालते हैं और फिर इनका तरतीब लगा के देखते हैं कि ये भाई इसके अंदर क्या-क्या आया है। ये तो देखने में कोई चाय वाला कोई सेट लग रहा है, साथ में कुछ फ्राइज लग रही हैं। चलो प्यारे बच्चों, अब हम इसको सेट करते हैं और देखते हैं भाई ये हमें कितना मज़ा कराता है खेलने में। ये रहा एक प्यारा सा फ्रीज़र, देखने में तो बहुत ही शानदार लग रहा है और टक टक भी खूब हो रही है। अब हम इसका नीचे वाला पोर्शन खोल के देखते हैं। ये तो खाली है, कोई बात नहीं, हम इसमें अपनी चीज़ें रख के इसको भर लेंगे। इसको खोलते हैं, फिर ये तो काफ़ी दिक्कत से खुला है, काफ़ी नया है ना शायद। जब बार बार खेलेंगे खुलेगा तो ये ठीक हो जाएगा। प्यारे बच्चों, अब हम इसको यहाँ पे ऐसे सेट कर देते हैं। अब उसके बाद तो मेरा ख्याल है हमें कुर्सियाँ लगानी चाहिए। ये तो बहुत ही प्यारी ग्रीन कलर की यानी कि सब्ज़ रंग की कुर्सी है, इसको यहाँ रखते हैं। उसके बाद है बहुत ही प्यारी शानदार गुलाबी रंग की कुर्सी, इसको यहाँ रखते हैं। उसके बाद है एक और गुलाबी रंग की कुर्सी यानी कि पिंक चेयर, इसको यहाँ पे रखते हैं। अब प्यारे बच्चों, अब हम देखते हैं कि अब और इसमें हमारे पास सेट करने के लिए क्या-क्या है। ये है एक पानी वाला फिल्टर या डिस्पेंसर, जिससे गर्मियों में ठंडा पानी आएगा। तो इसको हम कुर्सियों के पास ऐसे रख देते हैं ताकि जो मेहमान आए उनको पानी लेने में आसानी हो। अब हम यहाँ पे लगाते हैं एक सुंदर सा गुलाबी रंग का टेबल। अब हम अपना चूल्हा तो रख रहे हैं भाई, जिस पे हमने कुछ पकाना है। चूल्हे को रखते हैं फ्रिज के बिल्कुल पास ताकि कुछ भी हमें निकालना हो तो रहे आसानी। ये क्या भाई, ये तो लाल रंग का एक सैंडविच मेकर है। ये तो बहुत ही सुंदर और बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत ही खूबसूरत है। इसको भी चूल्हे के पास ही रखते हैं। ये है एक फ्रूट या वेजिटेबल कटर टेबल, इसको भी पास ही रखते हैं। इसके बाद है टोमेटो केचप का प्यारा सा साशे पचास ग्राम का। ये हम डालेंगे सैंडविच के ऊपर, केचप पिज़्ज़ा के ऊपर और बाकी कुछ और अपने स्नैक्स के ऊपर। ये क्या है? ये है ऑलवेज गुड, ये है चीज़। ये तो बहुत ही यमी होती है, ये आपको तो पता ही है, पिज़्ज़ा के ऊपर डाल के खाते हैं, सैंडविच में डाल के खाते हैं। लो जी, पिज़्ज़ा का नाम लिया तो साथ ही पिज़्ज़ा आ गया। ये देखें ना, अब हम इसको एक प्लेट में रख के सर्व करते हैं। हाथ में रख के थोड़ी खाना होता है, वो तो बुरे लोगों के गंदे बच्चों के काम होते हैं। अब हम क्या करें, अब हम लाते हैं एक और टोकरी। टोकरी में क्या रखेंगे भाई? टोकरी में रखने वाली तो कोई चीज़ नहीं है, लेकिन कोई ना, हम इसमें पिज़्ज़ा रख के पास ही रख देंगे। अब हम लेते हैं एक पानी वाला बड़ा सा कैन. हो, ये तो पुराने ज़माने की वाटर कैरी करने वाली पानी वाली वो भी आ गई। आपकी ज़ुबान में इसको क्या कहते हैं? कमेंट करके प्यारे बच्चों ज़रूर बताइएगा। ये हम यहाँ रख देते हैं। उसके बाद भाई जो लोग चाय पियेंगे, कुछ लोग तो चाय के साथ मीठा खाना पसंद करते हैं। यह है एक चॉकलेट कुकी जो कि है ब्राउन रंग की, इसको हम यहाँ पे रखते हैं। उसके बाद ये है कहवा वाली केटली, यानी कि इसमें है चाय का कहवा। कुछ लोग सिर्फ कहवा पीना पसंद करते हैं तो हम इसको यहाँ पे रख देंगे। लेकिन प्यारे बच्चों, जब घर में आपकी मम्मा चाय सर्व कर रही मेहमानों को तो टेबल पे बिल्कुल नहीं जाते, क्योंकि वो चीज़ें गर्म होती हैं और आपके ऊपर गिर के आप जल जाओगे, ठीक है। और वैसे भी मेहमानों के सामने इस तरह की हरकतें करना बैड मैनर्स में आता है। ये रही एक अदद दूध वाली कनस छोटी केतली, इसमें भी गर्म दूध डाला जाता है। उसके बाद हम चाय वाले कप को एक एक करके तमीज़ से सजा देंगे ताकि ये बहुत ही दिखने में सुंदर लगे। और जो एक कुर्सी है वो हम किचन में काम करने वाले भैया के लिए साइड पे सजा देंगे ताकि वो उसको अच्छा लगे। ये रहे भाई फ्राइज़। कुछ लोग चाय के साथ चिप्स खाना भी पसंद करते हैं और कुछ लोग तो ना चाय पीते हैं, ना पिज़्ज़ा खाते हैं, ना बिस्किट खाते हैं, ना कुछ, वो तो फ्रेश जूसेस या मिल्क शेक पीना पसंद करते हैं। तो हम उनके लिए लाए हैं एक मिल्क शेक। और यहाँ हम साइड पे एक छोटा टेबल सेट भी लगा देंगे जिस पे के बैठेंगे प्यारे प्यारे बच्चे। चलो गाइस, और बच्चे हों और वहाँ पे कुछ कैंडी शैंडी या लॉलीपॉप ना हो, ये कैसे हो गया? तो हम इस सुंदर से लॉलीपॉप को रखेंगे इसके अंदर यूं करके, और हम इसको रखेंगे कहाँ? ये तो बड़ा ही मुश्किल काम लग रहा है मुझे भाई। ठीक है प्यारे बच्चों, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, दोस्तों के शेयर कीजिएगा और अच्छी बातों को फॉलो कीजिएगा। शब शब खैर।